हेलो दोस्तों, welcome करता हूं आप सभी का एक बार फिर से। आप देख रहे हैं WAH SIMPLE, मैं आपके साथ सैयद शमशाद हुसैन। दो अपडेट निकल कर आ रहा है तो सीखने और सिखाने का कार्य तो चलता ही रहता है, लेकिन जो बहुत बड़ी अपडेट है वो आपको देना बहुत ही ज़रूरी है। कई बार ऐसा होता है कि जो आप मीडिया में देखते हैं, जो न्यूज़ में देखते हैं, उसमें छोटी-छोटी खबरों को बड़ा बनाकर दिखाया जाता है, लेकिन जो वास्तव में बड़ी खबर होती है वो आप तक नहीं पहुंचाया जाता है, कारण चाहे जो भी रहा हो। आइए, जो पहला अपडेट निकल कर आ रहा है वो आपके लिए अच्छा है और दूसरा अपडेट आपके लिए अच्छा है या बुरा, इसका डिसाइड आप स्वयं ही कर लेना। पहला अपडेट निकल कर आ रहा है, जैसा कि आप सभी जानते हैं, भूमि विवाद। बिहार में भूमि विवाद को लेकर बहुत समय से समस्या चली आ रही है, जिसको आ, देखते हुए सरकार ने एक निर्णय लिया, आ, जनता दरबार। वहाँ पर तो भूमि का निपटारा होता ही है, चाहे किसी प्रकार का आपका भूमि की समस्या हो, आपका ज़मीन का अधिग्रहण हुआ हो, या आपके ज़मीन पर अवैध कब्जा हो, या आपका ज़मीन का कोई लफड़ा हो, रसीद का, जमाबंदी का, करेक्शन स्लिप का, तो इसको लेकर जनता दरबार चल रहा है। आप सभी जानते हैं मुख्यमंत्री जनता दरबार, फरियादी वहाँ पर भी अपनी फरियाद को लेकर जा रहे हैं। इसके अलावा सभी ज़िले, बिहार के जितने भी ज़िले हैं, वहाँ पर थाने में एक और जनता दरबार चलाया जाता है, जिसमें फरियादी जाता है वहाँ पर और अपनी अपनी समस्या रखता है, भूमि विवाद समस्या। तो यहाँ पर एक जो अपडेट निकल कर आ रहा है, खबर जो निकल कर आ रही है कि जब यहाँ पर कोई पीड़ित जो भूमि विवाद समस्या से जूझ रहा था, वो वहाँ पर जाता है थाने में, जो कि आप सभी जानते हैं शनिवार को लगाया जाता है हर थाने में जनता दरबार, ताकि जो भूमि विवाद समस्या है उसका निपटारा किया जा सके, उस समस्या को कम किया जा सके। तो ऐसे में पैंतालीस हज़ार रिश्वत के तौर पर लेते हुए सीओ को और थानाध्यक्ष को यहाँ पर पकड़ा गया। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो इस बात से वाकिफ़ होंगे और बिहार के लिए कोई नई बात नहीं है। भूमि विवाद समस्या आ, कई वर्षों से चला आ रहा है और ऐसे में आप अंचल में जाते हैं, चाहे सीओ के पास जाते हैं या कर्मचारी के पास जाते हैं, ज़मीन संबंधित कोई भी तरह का प्रॉब्लम, कोई भी तरह का समस्या लेकर के, तो आपको DAKHIL KHARIJ के नाम पर, मोटेशन के नाम पर, बंटवारा के नाम पर, यहाँ तक कि आपको बता दें आपका ज़मीन पर किसी ने अवैध कब्जा कर लिया है, इसका निपटारा के लिए भी आपको सीओ को मोटी रकम देना पड़ता है। कई बार सीओ स्वयं पैसा न लेकर के यहाँ पर अपने चेला चपाटी से पैसा वसूली करते हैं। तो यहाँ पर जो खबर निकल कर आ रहा है, आपको बता दें, विजिलेंस ब्यूरो की टीम ने मंगलवार को वारिसनगर के सीओ संतोष कुमार को बीस हज़ार और मथुरापुर ओपी वारिसनगर के अध्यक्ष संजय कुमार सिंह को पच्चीस हज़ार रिश्वत लेते रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया है। आगे बताया गया है, यहाँ पर सीओ व थानेदार ये रिश्वत थाने में लगे जनता दरबार में अपनी ज़मीन पर अवैध कब्जे की शिकायत लेकर पहुंची एक महिला फरियादी से ले रहे थे।
दरअसल आपको बता दें, मुख्यमंत्री के निर्देश पर भूमि विवाद के निपटारे के लिए प्रत्येक शनिवार को सभी थाने में जनता दरबार लगाया जा रहा है। इसी जनता दरबार में मधुबनी के रहने वाले सुनील नायक की बहन मंजू कुमारी भी पहुंची थी। उनका मामला जमीन पर अवैध कब्जे से जुड़ा था। तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैं स्क्रीनशॉट लगा दे रहा हूँ और इस स्क्रीनशॉट में आप देख सकते हैं कि दोनों अफसरों को चैम्बर से ही रंगे हाथ दबोचा गया। तो इस तरीके से जहाँ सरकार प्रयास कर रही है कि जो भूमि विवाद समस्या है उसका निपटारा हो सके, उसको कम किया जा सके, और वहीं पर जो उनके आला अधिकारी हैं वो इस तरीके से हरकत कर रहे हैं, तो बिहार की व्यवस्था किस तरीके से फिर सुधरेगी? आप अपनी कीमती राय नीचे कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। दूसरा जो अपडेट निकल कर आ रहा है आपके लिए बता दें, ये जो अपडेट है काफ़ी बड़ा है, लेकिन यहाँ पर काफ़ी छोटा दर्शाया गया है। दरअसल बात ऐसा है कि यहाँ पर अब रेल मंत्री का ऐलान किया गया है। दैनिक भास्कर की ये रिपोर्ट है। रेल मंत्री का ऐलान, अब कोई भी राज्य या कंपनी किराए पर लेकर चला सकेगी ट्रेन। हालांकि ये कोई नई बात नहीं है, पिछले कई वर्षों से जब से नरेंद्र मोदी की सरकार आई है, तो अब जैसे मैं नरेंद्र मोदी का नाम ही लिया तो यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं, बस समझ जाएंगे कि मैं उनके बारे में कुछ उल्टा सीधा कहने लगूंगा। ऐसा नहीं है, ना ही मेरा कांग्रेस से कोई नाता है, ना ही बीजेपी से कोई नाता है। हालांकि बिहार की बात करें तो यहाँ पर भी डबल इंजन की सरकार है, बीजेपी और साथ ही साथ ही साथ नीतीश कुमार के यहाँ पर गठबंधन के साथ सरकार हुआ है। तो जो अच्छा काम किया मैंने बताया यहाँ पर आपको, सीओ को पकड़ा गया रंगे हाथ, ये अच्छा काम है, अच्छा पहल है, इस तरीके से कार्य होना चाहिए। लेकिन ये जो निजीकरण का मामला है ये आप सभी जान रहे हैं। यहाँ पर जैसे आ, कुछ एरोप्लेन्स कंपनियां हैं, कुछ यहाँ पर एलआईसी है, बैंक हैं, कई सारे ऐसे बड़े बड़े प्रोजेक्ट, बड़े बड़े कंपनियां जो सरकार की तरफ से चलाई जा रही थी, उसको अब प्राइवेटेशन का कार्य किया जा रहा है, प्राइवेटेशन किया जा रहा है। आप सभी में से जो लोग हैं उसमें से लगभग सत्तर प्रतिशत ऐसे लोग होंगे जो सरकारी नौकरी के लिए चाह रखते होंगे, सरकारी नौकरी के लिए उत्सुक होंगे। कई लोग ऐसे होंगे जो सरकारी नौकरी के लिए रात दिन मेहनत कर पढ़ाई भी कर रहे होंगे। लेकिन भला आप सोच सकते हैं कि जब सरकारी नौकरी ही नहीं रहेगी तो ऐसे में आपका क्या हाल होगा। भले ही लिखने के लिए कमेंट में कोई उल्टा पुल्टा कुछ भी लिख दे यहाँ पर कि सरकार जो भी कर रही है सही कर रही है, लेकिन आप ईमान धर्म से अपने दिल से पूछिएगा कि वाकई में क्या ये जो कार्य किया जा रहा है सही है या फिर गलत। बताया गया है यहाँ पर अब कोई भी राज्य सरकार या कोई भी कंपनी, कोई भी कंपनी चाहे या कोई भी राज्य सरकार चाहे, वो ट्रेन किराए पर लेकर देश में कहीं भी और किसी भी रूट पर चला सकती है। आगे बताया गया है यहाँ पर यही नहीं, ट्रेन किराए पर लेने वाला ऑपरेटर ट्रेन का रूट और किराया भी तय कर सकता है। यानी जो ट्रेन का मालिक होगा वो किराया भी तय करेगा और साथ ही साथ उसका जो रूट होगा वो भी यहाँ पर वो तय करेगा। रेलवे इसके लिए ट्रेन संचाल संचालन करने वाले से न्यूनतम किराया लगी। इसके लिए हितधारकों के साथ रेल मंत्रालय की चर्चा हो चुकी है। इस योजना के तहत तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस कोच यानी एक सौ नब्बे ट्रेनों को फिलहाल रेलवे ने चिन्हित किया है। ट्रेनों को किराए पर लेने के लिए आवेदन की प्रक्रिया मंगलवार से शुरू हो चुकी है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा है कि अच्छा रिस्पांस मिलने के बाद ट्रेनों की संख्या बढ़ाई जा सकती है। भारत गौरव ट्रेन भारत की संस्कृति विरासत की प्रदर्शित करने वाली थीम पर आधारित होगी। आगे बताया गया है, भारत गौरव ट्रेन एसी और नॉन एसी दोनों श्रेणियों में होंगी। भारत गौरव ट्रेन में रूट तय करने का अधिकार स्टॉक होल्डर के पास होगा। इसके साथ ही ट्रेन का संचालन निजी क्षेत्र और आईआरसीटीसी दोनों द्वारा किया जा सकता है और टूर ऑपरेटर द्वारा इन ट्रेनों का किराया तय किया जाएगा। तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर जब कोई कंपनी होगी और वो रेल को किराए पर लेकर खुद से चलवाएगी या फिर कोई राज्य सरकार तक तो चलो समझ में आता है, लेकिन जब कोई कंपनी लेगी तो जाहिर सी बात है कि कंपनी तो अपना बेनिफिट लेगी, फ़ायदा लेगी। किसान के यहाँ जो आलू उपज होता है वो आपको मार्केट में दस रुपये पंद्रह रुपये किलो मिल जाता है, लेकिन उसी आलू का जब चिप्स बनाया जाता है तो आप देख सकते हो वहाँ पर पाँच छः आलू की जो कट होती है वो आपको पैक में करके दिया जाता है, पाँच रुपये में दिया जाता है, जबकि मार्केट में आप किसान से खरीदोगे तो काफ़ी सस्ता मिलेगा। तो एक लेबल लग जाएगा यहाँ पर आ, किसी भी कंपनी का, और फिर वो जब अपने स्तर से ट्रेन को चलाएगी तो किराया जो होगा वो उसको ही तय करने का अधिकार होगा। तो इसको लेकर आपको आ, मन में जो भी विचार है, जो भी आ, अपनी प्रतिक्रिया है वो आप नीचे कमेंट में कर सकते हैं। ठीक है, आ, ये सही कार्य है या फिर गलत, नीचे हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अभी तक आपने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिएगा, वहाँ पर आप हमसे बातें कर सकते हैं, आ, किसी मनचाहा टॉपिक पर डीएम करके वीडियो बनवा सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो और फ्रेश टॉपिक के साथ, तब तक के लिए खुद का और अपने परिवार का ख्याल रखिए। Take care and bye bye.